Hello friends, welcome to our channel Art Mantra. Art Mantra channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अब हम 3 point Perspective Drawing का जो भी सीखे हैं आज तक, उसको यूज़ करके हम एक घर का ड्राइंग करते हैं। देखिए, ये जो Perspective Drawing है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि इसमें अलग-अलग पर्सपेक्टिव अलग-अलग टाइम पर बनता है। तो हम यहाँ पूरा का पूरा कवर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि Perspective Drawing जो है वो, वो एक वास्ट सब्जेक्ट है। तो हम कोशिश करेंगे कि कम से कम जो भी बेसिक है उसको कवर करेंगे, ताकि आप जब फ्री हैंड स्केचिंग करते हो उसमें आपको ये मदद करे कि आपको आइडिया रहे कि किस तरह से पर्सपेक्टिव काम करता है। देखिए, चीज़ें, एक चीज़ ऐसा है उसका पर्सपेक्टिव अलग बनेगा, ये एंगल में है, इस एंगल में है तो उसका वैनिशिंग पॉइंट बदल जाएगा। तो इसीलिए अलग-अलग वैनिशिंग पॉइंट होता है। कोई चीज़ आपके तरफ प्रोजेक्टेड है, इस तरफ है, वो अलग बनेगा, कोई इस तरफ मूव कर रहा है वो अलग बनेगा, कोई इस तरफ मूव कर रहा है। थोड़ा-थोड़ा एंगल बदलने से ही उसका जो है वैनिशिंग पॉइंट है वो बदलता रहता है। तो हो सकता है 4 पॉइंट हो जाए, 5 पॉइंट हो जाए। तो हम बेसिक जो है 4 पॉइंट तक सीखेंगे। अगर हो सकता है 5 पॉइंट का जो है मैं आगे बताऊंगा, लेकिन वो आपके काम की नहीं रहेगी। उस खास करके इंजीनियरिंग ड्राइंग में काम आता है, जो लोग प्रोफेशनल है उनको काम आता है। तो यहाँ मैं एक वैनिशिंग पॉइंट ले रहा हूँ और ये फॉर्मेट जो है ये पोर्ट्रेट मोड में है, ताकि ये लंबाई मुझे मिल जाए और आपको आसान रहे कि समझने में। अभी हम क्या करेंगे, उसका वैनिशिंग पॉइंट है यहाँ ले लेते हैं, ऊपर ले लेते हैं, ताकि टॉप एंगल से हम देखेंगे। और एक्सट्रीम जहाँ तक मेरा पेंसिल जा सकती है पेपर में, वहाँ तक मैं इसको ले लिया। और हम अभी एक घर ड्रॉ करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से नज़र आता है। तो छत मैं करीब करीब इतना रखता हूँ, ये अंदाजन कर रहा हूँ, ऐसा कोई नहीं है। ये दीवार हम यहाँ से बनाते हैं और इसको एक दीवार एक सर्टन हाइट दे देते हैं, इसको इतना करते हैं। और अभी हम इसको ये लेफ्ट की तरफ जो दीवार जा रही है उसको हम लेफ्ट के वैनिशिंग पॉइंट में मिलाएंगे। ये लाइट में लाइन लाइटर रख रहा हूँ ताकि आपको ये दिखे, और हम बाद में उसको डार्कन करेंगे। और इस तरफ वाली लाइन को ये कर लेते हैं, मिला लेते हैं, ये मिल गया, और इसको मिला लेते हैं।
लेफ्ट की तरफ जाती हुई लाइन यहाँ मिल जाएगी। अब हम दीवार का जो विड्थ है उसको डिसाइड कर सकते हैं, आप अपना हिसाब से हम इसको डिसाइड कर सकते हैं। ये लाइन ऊपर जा रही है, मतलब ये दीवार का टॉप है, ये बॉटम है, तो यहाँ टॉप रहेगी इस लाइन के ऊपर और नीचे बॉटम, तो ये नीचे तरफ आके मिलेगी। अगर हम यहाँ इसको डिसाइड करते हैं तो दीवार यूँ बनेगी और इस तरफ कम ज़्यादा आप कर सकते हो। इसको मान लीजिए एक तरफ कम रखते हैं, एक तरफ ज़्यादा रखते हैं। इसको हम मैं यहाँ ले लेता हूँ और यहाँ से डार्क कर लेता हूँ, तो आपको ये दीवार दिख गया। तो इसका बाद इसका चारों तरफ ये इसका छत बनाते हैं। इसका छत बनाते हैं तो इसका सेंटर ले लेंगे, ये करीब करीब सेंटर जा रहा है, दिख रहा होगा आपको। और छत को हम यहाँ कोई एक पॉइंट ले लेते हैं और इसको जोड़ देंगे, यूँ जोड़ दिया और इस तरफ यूँ जोड़ दिया, ये छत बन गया। और ये जो लाइन है इसको हम इस तरफ, ये लेफ्ट तरफ जा रही है तो यहाँ लेफ्ट में हम इसको मिला लेंगे। अभी हमने इसको डार्क नहीं किया क्योंकि इसको हम डिसाइड करेंगे। देखिए अभी क्या हुई बात कि ये लाइन उस तरफ जा रही है, अभी इस तरफ भी एक वैनिशिंग पॉइंट बनेगा, तो हम उसके बारे में अभी बात नहीं करेंगे। हम अंदाजन इसका साथ पैरेलल या उससे थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, क्योंकि हमें पता है पास वाली चीज़ बड़ी, दूर वाली चीज़ छोटी। ये हमारा नज़दीक है, ये हमसे दूर है, तो अप्रोक्सीमेटली एक लाइन हम यहाँ डाल देंगे अप्रोक्सीमेटली। तो ये बन गया उसका छत, ये दीवार बन गई, ये छत बन गई। इसको अगर आप थिकनेस देना चाहते हो, आप थोड़ा सा थिकनेस दे देते हैं इसका, ताकि अच्छा दिखे। थोड़ा सा थिकनेस हम इसमें डाल देते हैं। और ये वाली लाइन अगर आप एक्सटेंड करना चाहो, ये लाइन उस तरफ जाएगी, ये लाइन यहाँ आके मिलेगी, तो ये इस तरह से यहाँ आएगा और ये लाइन यहाँ मिल जाएगी। तो ये छत बन गया आपका। और ये छत को आप थोड़ा सा आगे में लेता तो और अच्छा दिखता, क्योंकि ये दीवार से बाहर रहती है, तो हम इसको थोड़ा सा आगे ले लेते हैं ताकि अच्छा दिखे और दीवार अंदर होती है। तो सेम तरीका यहाँ अप्लाई करेंगे और इसको यहाँ मिला देंगे। तो आप इसको भूल जाइए अभी फ़िलहाल।
मैंने किया कुछ नहीं है, जस्ट उसको एक्सटेंड कर दिया ताकि ये दीवार यहाँ से शुरू हो जाए और ये छत थोड़ा सा बाहर निकल आए। और ये छत नॉर्मली बाहर होता है, मैंने करते समय भूल गया था, तो आप इस तरह से कीजिएगा। तो ये अभी छत बाहर आ गई, दीवार यहाँ आ गई। अब इसमें कुछ विंडोज़ वगैरह बनाते हैं। विंडोज़ सिंपल है, सेंटर में बनाएंगे इसको विंडोज़ सेम तरह से। यहाँ एक लाइन हल्का सा दे देता हूँ और इस तरफ नीचे से मिला के एक हल्का लाइन यहाँ दे देता हूँ। और ये लाइन एक ऊपर वाली हमें मिल चुकी है और ये नीचे वाले लाइन को हम यहाँ ले लेंगे और ये बन गया उसका विंडो। इस तरफ से वैसे ही हम यहाँ एक हल्का सा लाइन दे देते हैं क्योंकि दरवाज़ा और विंडोज़ का हाइट एक ही होता है। फिर ये नीचे तरफ लाइन आती है, तो आप डिसाइड कीजिए दरवाज़ा यहाँ करना है, यहाँ करना है, जहाँ भी करना है उस पॉइंट पे रखिए और इसको एक लाइन दिया। फिर दरवाज़ा का विड्थ देखिए आप, दूसरा लाइन ये दिया और तीसरा लाइन हो गया, इसको डार्क कर लिया, ये बन गया दरवाज़ा। और विंडोज सेम लाइन में होती है तो सेम लाइन में हम विंडोज़ बनाते हैं। यहाँ से लेके ऊपर वाली लाइन हमें मिल चुकी है। दरवाज़ा और विंडोज़ का हाइट एक ही होती है तो इसलिए हम हाइट एक ही रखें। और ये लाइन उस तरफ जाती है, वहाँ कर लिया, इसको हम डार्क कर लेंगे। इसको अगर आप इसका थिकनेस दिखाने के लिए ड्राइंग करें तो इसका मोटाई आप ड्रॉ कर सकते हो। सेम तरीका है, सिर्फ इसमें एक लाइन यूं खींचना है ताकि इसका थिकनेस आपको नजर आ गया। ये भी नज़र आएगा क्योंकि हम ऊपर से देख रहे हैं ये, और इस साइड नज़र नहीं आएगा। और इसी लाइन को फिर से हम एक्सटेंड कर देंगे यहाँ, तो ये नज़र आएगा आपको। तो इसको हम मिटा देंगे और ठीक से अगर करें तो ये बन गया। ये दरवाज़ा भी सेम तरीके से होगा, नीचे नज़र आएगा, इस तरफ नज़र आएगा, ऊपर नज़र नहीं आएगी। और यूं ये उसका विड्थ नज़र आए। अभी इसमें उल्टा होगा क्योंकि हम इस तरफ से देख रहे हैं, ये वाली नज़र आएगी और नीचे नज़र आएगा, ये हो गया, और नीचे वाली नज़र आएगी, इसको इसका साथ मिला देंगे, ये हो गया, ये बन गया पूरा घर। इसको थोड़ा सा और अच्छा दिखे तो इसका चारों तरफ एक चबूतरा जैसे कुछ बना देते हैं ताकि अच्छा दिखेगा। तो मैं ये लाइन जो है इसको मैं बनाता हूँ इस तरफ, डार्क कर लिया और यहाँ इस तरफ इसको मैं यहाँ तक ले लेता हूँ, ये इसका साथ मिला दिया, ये लाइन लेफ्ट तरफ जा रही है और इसको मैं यहाँ मिला दिया और इसका थोड़ा सा थिकनेस बनाते हैं ताकि ज़मीन से उठी हुई नज़र आए। ये और ये, और इस तरफ हम इसको ले लेंगे, इसको थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं, बाद में आपको पता चल जाएगा एक्चुअली ड्राइंग क्या बना है। ये इस तरफ लेंगे और इसको इस तरफ लेंगे और इसको हम इस तरफ मिला देंगे, इस तरफ जा रही है, और इसको यहाँ फ्लैट कर देंगे। देखिए ये बहुत ही खूबसूरत एक घर बन गया और हमने Perspective Drawing का जो भी फार्मूला है, जो टिप्स है, उसको यूज़ करके हमने एक बहुत ही खूबसूरत घर अभी आपको सामने मैंने करके बताया। इसको जस्ट आपको याद रखना है। इसमें आप लाइंस वगैरह जो भी देना चाहें, ये देखिए, ये अभी मैं क्या बोल रहा था, ये छत जो है ना, इसका ये वाली पार्ट जो है अलग डायरेक्शन में है, ये इस डायरेक्शन में है, ये इस डायरेक्शन में है और ये इस डायरेक्शन में। तो इसके लिए भी एक वैनिशिंग पॉइंट अलग सा बनेगा, तो वो 4 पॉइंट हो जाएगा, क्योंकि ये हो गया, ये 1 2 3 और इस तरफ से ये पेपर से बाहर बनेगा। तो इसलिए मैंने इसको देखते हुए अंदाज़ा लिया कि ये कितना हो सकता है और उस हिसाब से मैंने इसको ड्रॉ किया है। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। ये बहुत ही सिंपल है और हर एक पॉइंट का अगर हम वैनिशिंग पॉइंट देकर ड्रॉ करें तो ज़्यादा परफेक्ट होता है। और मैं इसको थोड़ा सा डार्कन कर लेता हूँ आप लोगों के लिए। ये तो ये हो गया। मैं क्या बोल रहा था कि ये वाली पॉइंट ये भी अंदर जा रही है, तो इसका और ये वाले पॉइंट का, ये अभी जो ड्रॉ किया उसका भी वैनिशिंग पॉइंट अलग है, तो वो 4 पॉइंट में चला जाएगा। उसको जितना पॉइंट हमारा अलग बनेगा, ये 3 पॉइंट हम बनाए हैं तो 3 पॉइंट है, इसमें थोड़ा सा है जो 4 पॉइंट में है, थोड़ा सा मतलब ये छत है और ये जो है ये वाली पार्ट और ये जो अंदर तरफ जा रही है ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, ये फोर्थ पॉइंट में जाके मर्ज हो रहा है। तो उम्मीद है आपको ये आसानी से समझ में आ गया होगा। और इस तरह से ही आपको याद रखना है कि चीज़ें कैसी दिखती है। सिंपल सा बात है, पास वाली चीज़ बड़ी, जैसे कि यहाँ से अगर मैं देख रहा हूँ और मेरा आई लेवल ये है, मतलब मेरा आँख यहाँ से इसी लाइन पे खड़ा हूँ, मतलब मैं बीच में खड़ा हूँ, ये कॉर्नर बिल्कुल मेरा आंखों के सामने है और मैं यहाँ से देख रहा हूँ ताकि छत ज़्यादा नज़र आ रहा है। और ये वाली चीज़ जो है मैं ऊपर से देख रहा हूँ तो ये छोटी दिखेगी, तो ये वाली नज़दीक है ये बड़ी दिखेगी, ये वाली दूर है छोटी दिखेगी। और ये दीवार है वो मेरे से नज़दीक है और ये दीवार मेरे से दूर है, ये दीवार मेरे से दूर है। तो सिंपली ये बड़ी दिखेगी, ये दीवार छोटी दिखेगी, ये बड़ी दिखेगी, ये छोटी दिखेगी, ये बड़ी दिखेगी, ये छोटी दिखेगी। ये सारा फॉर्मूला इसमें अप्लाई हुआ है और आपको ये याद रखना है। ऐसा नहीं कि हर एक बार हमने पेन पेंसिल लेके बैठ जाएं और ड्रॉ करते रहें, ऐसा नहीं है। हम जब फ्री हैंड ड्राइंग करते हैं, कोई लैंडस्केप ड्राइंग कर रहे हैं, कोई देखिए ये वाले लाइन सेम बात कर रहा था, ये वाला लाइन अंदाजन हम यहाँ मिला देंगे तो ये मिल जाएगा। यहाँ ये वाली लाइन उधर जा रही है, ये ये लाइन हमें मिल चुकी है इस तरफ, ये लाइन भी हमें मिल चुकी है, ये उस तरफ ये लाइन हमें मिल चुकी है, लेकिन ये छत अलग है। छत वाला मामला थोड़ा सा अलग हो गया क्योंकि इसका एंगल अलग है। अगर हम इस इससे मिलाते तो छत फ्लैट हो जाता। अगर मैं इसी लाइन पे राइट साइड वाले व्यू पॉइंट में अगर मिला दूंगा तो ये फ्लैट हो जाएगा। तो ये ये वाली घर ना बन के वो कंक्रीट वाली घर जो है नॉर्मल प्लेन छत होती है उस वाले घर में वो अप्लाई होगा। उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। नहीं समझ में आता है तो आप उसको दोबारा देखिए, पहला वीडियो से देखिए। पहला वीडियो अगर समझ में आ गया होगा तो सेकंड आराम से समझ में आ जाएगी। जैसे आप ए बी सी डी सीखते हो, ए ए टू जेड अगर नहीं सीखते तो आप वर्ड नहीं बना पाओगे। तो इसलिए ये ज़रूरी नहीं है कि एक बार देखना है, एक बार से कोई काम होता नहीं, क्योंकि मैं खुद भी जो आपको बता रहा हूँ मैं एक बार में सीखा नहीं हूँ, क्योंकि हमारे याददाश्त हो सकता है कुछ लोगों का बहुत तेज़ हो, उनका साथ हो कि वो एक बार में याद रख ले, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको ये बार बार देखना है ताकि आपको ये समझ में आ जाए। तो आज के वीडियो में इतना ही, और thank you very much for watching. जो लोग नए हैं हमारे चैनल में बहुत सारे बहुत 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 सारे free online drawing course में वीडियोस हैं। आप अगर बेसिक शुरू करते हैं तो पहला वीडियो से लेके आप धीरे धीरे एक एक देखते जाइए। आपका मन करता है तो बीच में से भी और दूसरा वीडियोस देख सकते हैं, लेकिन कोई अगर शुरुआत कर रहा है तो एक अगर कोई वीडियो लेके आप चल रहे हो तो उसको आप सीरियली देखिए ताकि एक सब्जेक्ट तो प्रॉपर आपको समझ में आ जाए। दूसरा मान लीजिए कोई ह्यूमन फिगर ड्राइंग कर रहा है, वो कर सकता है, लेकिन वन टू थ्री फोर करके सारा वीडियोस देखिए। अगर कोई आई ड्राइंग कर रहा है, इसका ये मतलब मैं नहीं कह रहा हूँ कि आँख का नहीं देख सकते, आँख का देख सकते हैं, लेकिन अगर आप ह्यूमन फिगर देख रहे हैं तो ह्यूमन फिगर देखिए सीरियली, अगर आँख देख रहे हैं तो आँख सीरियल देखिए। आप दोनों एक साथ देख सकते हैं, लेकिन सीरियली देखिए।
तो आज के लिए मैं यहाँ इसको ख़त्म करता हूँ। लोगों का कंप्लेंट रहता है कि काफ़ी लंबा हो जाता है, मैं इसमें कोई हेल्प नहीं कर सकता क्योंकि मेरे को जहाँ तक समझाना है, मैं जब तक उसको समझाता समझा नहीं समझाने के लिए आ, मेरा मन करता है तब तक मैं बोलता रहता हूँ। और जब मैं सेटिस्फाई हो जाता हूँ कि हाँ यहाँ तक आपको समझ आ जाएगी, तभी मैं वीडियोस को बंद करता हूँ। ये आप लोगों के लिए अच्छा है, जिसको समझ में नहीं आ रहा है, जिसको टाइम में लग रहा है कि ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो कोई शॉर्टकट नहीं है। ये रील्स में बना नहीं सकता इसका ऊपर, जिसको समझाना है उसको पूरा पूरा तरीके से समझाना होता है। Thank you very much for watching. Share कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स कीजिए। कोई क्वेरीज हो, कोई क्वेश्चंस हो, सब्जेक्ट सब्जेक्ट के ऊपर बाहर से कोई सवाल ना करें। Thank you very much.